कि जहां आप खड़े हैं बड़ी सीट, लेकिन एक और बड़ी बड़ी सीट है।
के लिए जाने जाते थे। उन्होंने।
और इस बार अगर 2019 के लोकसभा चुनावों की बात की जाए तो सबसे दिलचस्प और सबसे ज्यादा नजरें किसी की टिकी हैं तो उस सीट पर जहां पर रवीश हमारे सहयोगी खड़े हैं। भोपाल की सीट की बात कर रहे हैं क्योंकि साध्वी प्रज्ञा बनाम दिग्विजय सिंह टक्कर कड़ी है। और रवीश, जिस तरीके से अभी शिवराज सिंह चौहान से जब आपने बात की तो उन्होंने कहा कि साधु संतों का सहारा ले रहे हैं दिग्विजय सिंह, लेकिन भूल गए कि ये वही साधु संत हैं जो कि उन्हीं के टेन्योर में कैबिनेट मिनिस्टर तक बनाए गए थे और उन्होंने भी इनका सहारा लिया था। यानी कि साध्वी को टक्कर देने के लिए साधु संतों का सहारा।
बिल्कुल, जिस तरीके से आपको बताएं कि सबसे पहले शिवराज सिंह चौहान ही थे जिन्होंने भगवा ब्रिगेड यानी साधु संत ब्रिगेड को जो है वो कैबिनेट रैंक का दर्जा दिलवाया था। हालांकि बाद में उनसे मोह भंग हो जाता है कंप्यूटर बाबा का और वो छोड़ करके चले जाते हैं। और न केवल छोड़ के जाते हैं बल्कि विधानसभा चुनाव जो हाल ही में मध्य प्रदेश में हुए थे उसमें बड़ा झटका भी जो है वो अगर बीजेपी को कहीं से मिला था संत समाज की तरफ से तो वो कंप्यूटर बाबा की वजह से ही मिला था, क्योंकि माना जा रहा है कि कंप्यूटर बाबा ने पाला बदल कर कांग्रेस की तरफ से प्रचार जो है वो शुरू कर दिया था और बिल्कुल चुनाव के ऐन पहले पूरी जो भगवा ब्रिगेड है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस के खेमे में चली गई थी विधानसभा चुनाव के दौरान और उसका असर सीधे सीधे कांग्रेस के प्रदर्शन पर दिखा भी। पंद्रह सालों के बाद उसे मध्य प्रदेश में सत्ता मिलती है। अब जब लोकसभा चुनाव आते हैं तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में जैसे ही साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर का नाम आता है तो सीधे सीधे यहाँ पर भगवा धर्म और जो गाय जिसको लेकर के लगातार साध्वी आगे बढ़ रही थी, इन तीन चीज़ों को लेकर के ही वो आगे बढ़ती रही और इन चीज़ों को लेकर के कांग्रेस पहले अपने आप को पीछे रखती रही। लेकिन चुनाव से महज एक हफ्ता पहले कांग्रेस के जो प्रत्याशी हैं वो भी हवन में उतरते हैं, मंदिरों में जाते हैं और इसके साथ ही लगातार गौशाला में जाके गायों की सेवा भी करते हैं। तो माना जा रहा है साध्वी का ये कहना था अपनी तरफ से, बीजेपी का ये कहना था कि जो एजेंडा हमने सेट किया था साध्वी को यहाँ पर मैदान में उतारने के साथ, आखिरकार उसी एजेंडे पर कांग्रेस को भी आना पड़ा। और पहले जहां बात हो रही थी 2014 के विधान लोकसभा चुनाव में विकास की, वहीं इस बार भोपाल में अगर पूरी तरीके से देखा जाए तो वोटों का ध्रुवीकरण है वो पूरी तरीके से हो चुका है। न केवल बीजेपी बल्कि संघ भी कहीं ना कहीं इसके पीछे।
बिल्कुल।